दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel CrazyGyaan पर। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को आपके फ़ोन में ये जो Power button होता है, जिसका इस्तेमाल करके आमतौर पे आप अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करते हैं या फिर रिस्टार्ट करते हैं, इस बटन की एक ऐसी हिडन ट्रिक के बारे बताने वाला हूँ, एक ऐसी खुफिया ट्रिक के बारे बताने वाला हूँ, जिस ट्रिक का इस्तेमाल करके आप सभी को काफ़ी ज़्यादा मजा आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस तरह की जो ट्रिक है अभी तक आपने पूरे यूट्यूब पे नहीं देखी होगी और ये जो ट्रिक मैं आप सभी को बताने वाला हूँ ना, ये ट्रिक आप सभी के काफी काम में भी आने वाला है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि आखिर आपके फोन में ये जो Power button है इसमें कौन सी हिडन ट्रिक छुपी हुई है, कौन सी खुफिया ट्रिक छुपी हुई है, ये अगर आप जानना चाहते हैं तो चलिए अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप सभी को सबसे पहले वीडियो को लाइक करना है। इसके बाद जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लेना है। बगल में आप सभी को घंटी के ऊपर क्लिक करके ऑल के ऊपर आप सभी को सेट कर लेना है, ताकि मेरे चैनल पर इस प्रकार की जितने भी वीडियोस आएंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा। इसके बाद आप सभी को वीडियो के कमेंट में जाके आप सभी को एक छोटा सा कमेंट भी लिख देना है। तो कमेंट में आप सभी को लिख देना है Power button, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर आपको Power button लिख देना है और ये लिख के आप सभी को सेंड कर देना है। अब जैसे ही आप ये लिख के सेंड करते हैं तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कौन सी ट्रिक है। दोस्तों ये जो ट्रिक है, इस ट्रिक को करने के लिए आप सभी को सबसे पहले अपने फोन में एक छोटी सी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। एप्लीकेशन का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो वहां से आपसे डाउनलोड कर लीजिएगा। अब डाउनलोड करके जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पर इसकी परमिशन को आपको अलाउ कर देना है। अगर आप Xiaomi या फिर Redmi का फोन यूज करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ एक्स्ट्रा परमिशन को यहाँ पर अलाउ करना है। इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ये जो लॉक स्क्रीन है इसको भी अलाउ कर देना है, ये जो डिस्प्ले पॉपअप है इसको भी अलाउ कर देना है और विंडो को भी आपको अलाउ कर देना है। इसके बाद आपको वापस से बैक चले जाना है। अब जैसे आप बैक आएंगे तो यहाँ पर आपको इसके ऊपर टैप कर देना है, ठीक है। इसको आपको कैंसिल करना है तो यहाँ पर आपको इसे टैप कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप सभी के सामने जो तीन सेकंड का ऑप्शन आएगा ना, इसके ऊपर आप सभी को क्लिक करके इसे एक सेकंड कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना। अब आप सोचेंगे कि इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने से क्या फायदा, ये जो हमने सेटिंग की है इसको करने से क्या फायदा है। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन से आप सभी को फायदा ये होगा कि आपके फोन में जो Power button है, इस बटन को जैसे आप दो बार दबाएंगे तो आप अपने फोन में किसी का भी नाम बोल के उसे कॉल कर सकते हैं। बेशक आपका फोन जो है यहाँ पर लॉक रहे, यहाँ पर दिखा देता हूं आपकी स्क्रीन ऑफ रहे, फिर भी दोस्तों अगर आप अपने फोन के Power button को दो बार दबाएंगे तो आप किसी का भी नाम बोल के उसे कॉल लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा, जैसे ही मैं इस Power button को यहाँ पर दो बार दबाऊंगा, कॉल निखिल, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे ही मैंने इसका नाम बोला तो उस बंदे को यहाँ पर कॉल लगना स्टार्ट हो चुका है। तो इस तरीके से आप इस सेटिंग का इस्तेमाल करके अपने फोन में इस Power button को दो बार दबा के आप किसी को भी कॉल लगा सकते हैं।